हाई एवरिवन आज मैं आप लोगे साथ में शेयर करूँगी ये महंधी ब्राइड आई मेकप रेटारियल आप इस लुक को किसी भी ग्रिन डेस्ट पे या किसी भी महंधी फंक्शन्स में या किसी भी ग्रिन आउट्फिट पे भी इस लुक को आराम से क्रेट कर सकतो काफी इस लुक को अचीव करना तो आज से मैं अपने चैनल पर वेडिंग सीरीज स्टार्ट करने वाली हूँ हर दिन अलग-अलग आपको नए ने लुक दिखने को मिलेंगे तो चलिए अगर आपको देखना हो कि मैंने इस लुक को कैसे चीव के तो प्लीज किप ऑन वॉचिंग यू कैन भी का इसुड़ पैलेट लिया है उसमें से ही मैंने बेबी पिंक शेट को यूज कर रही हूँ इसको मैं छोटे से ब्लेंड ब्रश के हैप से अपने किरीज एरिया में अप्लाए करूंगे एज़ा ट्रांसिक्शन कलर और इसको हमें सर्कुलर मोशन में अप्लाए यूज कर रही हूँ इसको इस तरीके से अपने आइलिट पर अप्लाए कर दूंगे तो जहाँ पर मुझे मांक दिखेगा मैं बस वहीं तक अपने कट्रीज को ड्रॉ करूंगे यहाँ पर मैं हार्फ कर कर रही हूँ अपने आइलिट पर मैं एक छोटे से फ्रेल ब्रश के ह अप्लाई किया है ildu i base उसको मैं अच्न सेट नहीं करूंगे उसको मैं आईशेड़ो के हैप सेट करूंगे तो उससे आपको आपके आईशेडो के pigment भी अच्छे से मिलेगा यह मैने यलॉ मैट शेट को यूज रही है और इसको मैं डियरेकर अपने Center में apply करूंगे यहां पर में inner corner के तरफ अभी green shade को apply करूंगे तो सबसे पहले हम यहां पर yellow shade apply करेंगे तो इस तरीके से आपको काफी pigment मिलता है अपने eye area पर फिर इसमें से यह मैंने ग्रीन शेड को यूज़ कर रही हूँ यह डाक ग्रीन शेड है और इसको भी मैं सेम प्रेश के हैप से इस तरीके से अपने इनर कॉर्णर के तरफ अपलाए करूंगी तो आप देख सकते हो कि वेट बेस पर कितना पिग्मेंट आ रहा है अगर आपको शेमर अपलाए करना है तो आपको पहले बेस को सेट करने के बाद में शेमर अपलाए करना उसके बाद मैंने यहाँ पर दोनों आईशेडो कर्चे से मैं मर्च कर दूंगी ताकि कोई भी इसको अच्छे से ब्लेंड कर दूंगि इस तरीके साफ देख सकते हैं कैसे ब्लेंड कर रही है पिर उसके बात में यह तीनों शेट को आपस मैं अच्छे से मर्च कर दूंगी जिसके क오 से फेस तो और तों अपने आई लिट पर सेंटर में अपलाइ करूँ इस तरी के से उसके बात यहां पर मैं ये इघ्लिटr अपलाए कर रही हुं और तो यह मैन एक अतली किया तरी ये मैं मिश्यिर से बढ़ाइक किया था यह पाउडर ग्लिटर रहे और इसको मैं ठग कर दूँगी अपने सेंटर में सेंटर आय लीट पे तो इस बैटन वाइल का वाइट काजल यूज़ कर रहे हूं यह मैट है और इसको मैं अपने वाटर लाइन पे अपलाए कर दूँगी काजल अपलाई करने के बाद में उसको मैं अच्छे से ब्लैंड कर दूंगे ब्लैक आशेडर के हैपस अपने लोग लेश लाइन पे फिर उसके बाद यहां पर मैं आई बेंकर बैलन्स करने के लिए ग्रीन शेट को भी अपलाई कर दूंगी फिर अब में ये बहुत ही थीन ब्रश है ये पैंसिल ब्रश है बहुत ही पतला बरश है इसके हल्प से में ब्लैक आशेटर को लूंगी और इसको मैं अपने eins a eyeliner अपलाय कर रही हूं तो ये मैं एक रफली सा smudge eyeliner यहापर रोक कर रहे हूं ब्लैक आशेटर के हल्प से फिर उसके बाद यहां पर मैं हाइलेट यूज़ कर रही हूँ Huda Beauty का मैंने डूप हाइलेटर यूज़ किया है इसको मैं अच्छे से हाइलेट कर दूँगे अपने ब्राव बॉन को और अपने इनर कॉनर को काफी अच्छे से हाइलेट करने से आपका आई मेकप काफी उठके दिखता है और भी एहनेंस होता है और भी एट्रेक्टिव दिखता है उसके बाद यहां पर मैंने मेबरिन का मसकारे यूज़ कर रही हूँ उसको मैं अपने अपने अपर लेश पर लेश पर मसकारे के अच्छे सो कोटिंग कर दूँगे मैं उसके बाद यहां पर मैं फॉल्स आइलेश पर अप्लाय कर दूँगे तो यहां पर मैंने रेट चेरी का फॉल्स आइलेश मैं अप्लाय करती हूँ मेरा हारा अपने आई मेकप में तो बस यहाँ पर यह लूप कम्प्रीट होता है I hope कि आपको यह वीडियो जोरू पसंद आए होगा आज का यह टुटॉर्यल पसंद आए होगा अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिए और कॉमन्ट करके बुझे बताया कि आपको यह लूप कैसे लगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना तो मैं आपसे मिल तो अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टिल देन टेक केर एंड बाए